हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान प्रदेश में सभी राजकीय महाविद्यालय इन जो सरकारी कॉलेज हैं उनके अंदर अगर आपको प्रथम वर्ष में एडमिशन लेना है तो यहां पर जो है नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। इसका जो पूरा शेड्यूल है, कब जो है आपके ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे, अंतिम तिथि क्या है, इसके अलावा आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो कब जारी होगी, तो पूरा शेड्यूल जारी हो चुका है। यहाँ तक आपकी पढ़ाई कब से स्टार्ट होगी, यहाँ तक का शेड्यूल जारी हो चुका है। तो इस सेशन के अंदर, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके जो फॉर्म है कब से स्टार्ट हो रहे हैं, किन किन बातों को आपको ध्यान में रखना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट जमा होंगे, फी क्या लगेगी, इन सभी टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। तो पैसेंस बनाकर वीडियो का एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक तो भाई राजस्थान विश्वविद्यालय जो संगठक कॉलेज है उसमें अलग से एडमिशन होता है। एक राजस्थान प्रदेश में जितनी भी सरकारी कॉलेज हैं, इससे पहले एक वीडियो बना चुका हूं जिसके अंदर मैंने आपको बताया था लगभग साढ़े तीन सौ के आसपास राजस्थान प्रदेश के अंदर सरकारी कॉलेज है जिनमें आपका जो है एडमिशन होगा प्रथम वर्ष के लिए, यानी UG part first, BA, BSc, BCom, pass course, honours में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं सरकार की किसी भी कॉलेज के अंदर तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। इसका जो नोटिफिकेशन है, डिटेल जो शेड्यूल है वो जारी हो चुका है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो कब से भरे जाएंगे। तो जितने भी बारहवीं पास विद्यार्थी हैं जो पास हो चुके हैं और जो एडमिशन लेना चाहते हैं तो फॉर्म लगा सकते हैं। आपके जो आवेदन है वो 27 जून से स्टार्ट होंगे। जी हाँ, 27 जून से आपके आवेदन स्टार्ट होंगे और 9 जुलाई तक आपके जो यहाँ पर आवेदन है, जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भरे जाएंगे। तो आपके कॉलेज के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म है वो 27 जून से स्टार्ट हो रहे हैं सोमवार से और 9 जुलाई तक भरे जाएंगे। लास्ट डेट आपकी 9 जुलाई रहेगी। वहीं अगर हम मेरिट सूची की बात करें, मेरिट सूची की बात करें कि मेरिट सूची आपकी कब तक जारी होगी, तो आपकी जो फॉर्म की लास्ट डेट है 9 जुलाई हो जाएगी और 13 जुलाई को आपका जो प्रथम जो मेरिट लिस्ट है वो जारी हो जाएगा। 13 जुलाई को आपका जो प्रथम या जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो जारी हो जाएगी। जैसे ही 13 जुलाई को आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी होगी तो आप लोग चेक कर लेना कि किस किस का नाम आया है, कॉलेज मिला है नहीं मिला है। अगर आपका कॉलेज मिल चुका है, एडमिशन आपका हो गया है, लिस्ट में नाम आ गया है, तो फिर आगे क्या होगा, तो आगे आपको फीस जमा करानी होगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने होंगे। तो 13 जुलाई को आपकी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट आउट हो जाएगी। जिन भी कैंडिडेट का, जिन भी विद्यार्थी का एडमिशन हुआ है उनको वहां पर फीस जमा करानी होगी। आपकी फर्स्ट ईयर की जो भी फीस लगती है, 4000, 5000, 10000, जो भी सरकारी फीस होगी आपके संबंधित महाविद्यालय की, आप लोग पूछ लेना और आपको पता भी लग जाएगा कि भाई इतनी फीस जमा हो रही है, तो वो फीस आपको जमा करवानी होगी। इसके अलावा आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होंगे और ये सारी प्रक्रिया जो है आपकी 13 के बाद में स्टार्ट हो जाएगी और लास्ट डेट रहेगी 18 तारीख। 18 जुलाई तक आपको सभी को, जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, कॉलेज मिली है, उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने हैं। आपकी जो फर्स्ट ईयर की जो फीस है वो आपको जमा करवानी है। तो ये काम आपको सबसे पहले करना है। अब यहाँ पर काफी सारे बच्चे कॉमेंट करेंगे सर फीस कैसे जमा होगी, तो फीस आपकी ऑनलाइन ही जमा होगी। ई मित्र से आप जो है संबंधित महाविद्यालय के अंदर चालान या जो भी डीडी बनवाकर आप जो है अपनी फीस जमा करा सकते हैं। तो ऑनलाइन ही आपकी फीस जनरेट होगी।
इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तो आपको संबंधित महाविद्यालय में जाना होगा जिसमें भी आपका चयन हुआ है, तो वहाँ पर आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके लिए जरूरी है तो मैं आपको बता देता हूँ। दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, ये तो जरूरी है। इसके अलावा जो है मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, जहाँ से आपने बारहवीं पास की है उस स्कूल की आपके पास टीसी और सीसी होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप मतलब एससी एसटी कैटेगरी से है, आरक्षित वर्ग से है, तो आपके पास में जो है आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, जिससे आपको जितनी भी परसेंट छूट मिले वो मिल जाएगी। ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास में होने चाहिए। साथ में अगर फोटो, आइडेंटिटी प्रूफ जो भी चाहिए तो आप ले जा सकते हैं। जिस भी महाविद्यालय के लिए अप्लाई करेंगे, क्योंकि जिस भी जिले के अंदर, जैसे दौसा जिला है, दौसा में पीजी महाविद्यालय है, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सीकर के अंदर, झुंझुनू के अंदर, तो जो भी आपके क्षेत्रीय वहाँ पर महाविद्यालय है जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं आप कर सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। तो राजस्थान प्रदेश के जितने भी विद्यार्थी हैं जो सरकारी कॉलेज में यूजी कोर्सेज के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं, फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और कट ऑफ ज़्यादा वैसे जाएगी नहीं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सीट है, तो आपकी परसेंटेज सत्तर अस्सी के आसपास है, तो अभी आप फॉर्म जरूर लगाएं, आपका नंबर आने के चांसेज हैं। और रही बात कट ऑफ लिस्ट कितनी जाएगी, उस जैसे ही आपकी जो कट ऑफ लिस्ट जारी होगी उसके अलग से हम वीडियो बना देंगे। और ऐसी बात नहीं है कि एक ही लिस्ट जारी होगी, काफ़ी सारी लिस्ट जारी होती हैं। ऐसा तो है नहीं कि भाई एक ही लिस्ट में सारी सीट कवर हो जाती हैं और उसके बाद में सभी बच्चे एडमिशन ले लेते हैं, ऐसा नहीं होता है। काफ़ी सारे बच्चे होते हैं जो एडमिशन मतलब फॉर्म लगा देते हैं लेकिन एडमिशन नहीं लेते हैं, तो सीट वैकेंट रह जाती है। तो second cut off, third cut off भी आपकी जारी होगी और उसमें जिन बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन होगा उनका फिर फीस जमा होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो ये प्रक्रिया होती है जो मैंने आपको बता दी है। तो सभी विद्यार्थी जो भी इच्छुक हैं, जो यूजी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं फर्स्ट ईयर के अंदर, वो फॉर्म जरूर लगाएं।